बहुत जल्द फिल्म NRI Vives रिलीज होने वाली है जी हाँ ये फिल्म आपको बड़े परदे पर देखने के लिए मिलेगी 12 मई को जिसमें आपको नजर आएंगे पागिश्री, राइमा सेन, जुगल हंसराज, कीकुशारदा, हितेन तेजवानी, समिर सोनी और अधिती जी हाँ इस फिल्म की प्रडियूसर और राइटर है गुंजन और इस फिल्म को डिरिक्ट किया है विभू का शिप कैद और रैख खान ने तो वैसे में साजबू और बेटिया ने की इस NRI Vives की टीम से खास मुलाकात तो आईए करते हैं उनसे कुछ बाचित और जानते हैं कि आखिर वो अपनी आने वाली फिन के लिए कितने ज़्यादा एक्साइट है अच्छित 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 क्यों पर आउच्छित आप सबका स्वागत है आज तक मैं हूं अनीता बृत और आज मेरे साथ है अधर इस NG the most gorgeous lady Mage Shree Hello Namaskar Yes, you are Very good, thank you So I can see people are going crazy Abhi Philal, आपको देखके and like I said you are evergreen people are loving and this is your second inning if I can say that सही है ये विद्ट थाया थाओ उत्याब तक कर्णा प्रूज्ड उत्यारोगो और नहीं थाओ लएँ मिल्वावीरा था है वह शोड़ वह बहुत पसंद लोगों किसी कहाई किसी की सियान में लोगों को पाले वहाँ से भीघुड करते हैं और खा कि भागिश्री मैं एक फिल्म बनाना चाहता हूं और I want you to do one scene for me तो मैंने पूछा भी नहीं क्या है मैंने का हाँ जरूर बुले नहीं सिर्फ तुम नहीं मैं चाहता हूं कि हिमाले जी भी करे और अभिमन्यू भी करे मैंने का उनका तो पता नहीं ब्जे पूच के बताना पड़े गा बुले नहीं तुम मत पूचो मैं फोन करूंगा तो मुझ से नम्मर मांगे दोनों के नम्मर मैंने दिये अफ्कॉस अभिमन्यू का थाई अभिमन्यू और सल्मान मुझ से जाधा मिलते हैं तो दोनों को फोन किया वखायद में सुनाया मतलब उन्हों ने सीन पहले सुना मुझे तो पता भी नहीं था मैंने बस 학 कर दी थी मुझे टना भी नगी अवैग उत लुछ खोरिस इतना हुटीप सेन बनाया था कि शूटिंग के दौरान भी हमें बहुत मजाया क्योंकि बहुत सारी पुराने बाते हम लोग बात कर रहे थे बहुत हसी मजाग हुई सेट के ऊपर तो बहुत अच्छा लगा अपने वो जो टीस किया है अपने फैंस को सल्मान अर आपके जो फैंस है वो इतने छोटे सीन में आपने जो टीस किया है उनको नाव एक्सपेक्टिंग मोर कि कब यह दोनों जोडी वापिस आजाए 33 यह था टेकन फो यॉल तो कम बाग ओके तोगेदर अब और कितना साल आप अपने फैंस को उंतजार कराएंगे कि अब दोनों एक साथ में फुल फ्लेज मोवी करेंगे अब देखिये वो तो राइटर जब अच्छी कहानी लेकर आएगा जहां पर सल्मान भी हां बरे मुझे भी अच्छा लगे कि कहानी में दम है तब तो साथ में काम करेंगे ना बाग श्री आपके क्राइटिरियास क्या है जब आप मुवी सिलेक करते हैं आपके क्राइटिरियास क्या है अपके क्राइटरियास क्या वाइस प्रोसस में दम है विए इस बरे इंपरूर्टन की जो किरदार मैं निभा रही हूं वो कही ना कहीं ओडियन्स को चू जाए उनके दिल तक मौच जाए और अस ए तो बारा मही को मेरी दो completely अलग फिल्म में आ रही है NRI Wives और चत्रपती तो तो दिफ्रेंट रोल्स अस अच्टर, I think that's the greatest satisfaction to be able to show the audience कि मैं ये भी कर सकती हूं और ये भी कर सकती हूं Can we say that we are in the golden era when it comes to making films and scripts women actors के लिए लिख रहे हैं it's very different, which was the first time, but now it's very different so do you think we are in a good period right now? अभी भी बहुत मौका है जहां पर stories for my age group of people can be written I think mature love stories still have to come to India लोग सोचते हैं सिर्फ बच्पना में और कॉलेज में प्यार होता है और उसके बाद होता ही नहीं है तो तो आप बड़े होते हों एक उमर हो जाती है तब का प्यार कुछ अलग होता है So I think we are still in a place where lots more stories can come out like that Absolutely, I agree And how different will be this NRI Wives for you? As an actor, it has a very different story It has four different stories and you are part of one of those stories How different is that? यह एक ऐसा किरदार है जहां पर लोग सुमन को नहीं देख पाएंगे So it's very different I think the best part of NRI Wives is यह कहानिया है उन लोगों के बारे में जिनको हम जानते हैं पहचानते हैं शायद हमारे लाइफ का हिस्सा रह चुके है या है लेकिन हम उन्हें एकसेट नहीं करते हैं क्योंकि we like to pass judgment on people कि morally यही सही है यही करना चाहिए लेकिन जब तक हम उनके पत पर नहीं चले तब तक हम यह नहीं पता चलेगा कि शायद हम वही decision ले जैसे वो लेते हैं So these stories are about love versus desires कभी-कभी एक relationship में एक ऐसा दौर आ जाता है जहाँ पर हम वो सारी चीजे करते हैं जो हमने सीखा है या सुना है कि जो नहीं करना चाहिए And yet you're not wrong कि कही ना कही life के अंदर कुछ circumstances वैसे होते हैं कुछ चीजे ऐसे होती है जिनसे हम दूर नहीं भाग सकते हैं और वही चीज हमें करनी पड़ती है या हो जाती है और ऐसे लोग हैं हमारे इर्दगिर्द हैं So these stories are about those kind of people You know, we speak about love, we speak about desire But when we talk to women about love and desire We are put down We are not supposed to express our love and our desires Whereas men can express however they want to express That is one of the barriers that we want to express What are your thoughts on this? So watch NRI Wives Because this barrier toड़ने के लिए हम लोग आये हैं कि एक औरत को भी एक एहसास होता है प्यार और desires के बीच में जो gap होता है उसे हम मिटाने की कोशिश करते हैं बहुत सारी कहानिया है जो यह सब बाते कर रही है So these four stories are on four different relationships जहां पर एक relationship कायम है एक औरत की जिंदगी में और फिर भी वो एक दूसरे relationship को एक अलग नजरीय से देखती है So we are talking about those You all have many other stories also Like open marriage के बारे में बात हो रही है सीरीज में थोड़ा और उनके बारे में आप क्या बताना चाहते हैं मैं बताना नहीं चाहती हूँ मैं लोगों से यह कहना चाहती हूँ कि बारा मई को आप देखिये NRI Wives और कुछ ऐसी कहानिया आपको नजर आएगी जो पहले कभी आपने सुनी नहीं होगी पागेशी मुझे यह जानना आपसे कि What is the secret of marriage? यंग्स्टर्स को क्या वताएंगे? What is the actual ingredients for a happily married life? दोस्ती बहुत जरूरी है कि आप दोस्त बने सबसे पहले क्योंकि जब दोस्ती होती है तब हम expectations कम रखते हैं और grudges को क्यारी नहीं करते क्योंकि दोस्ती के माहने अलग होते हैं So we accept a person for what they are जो आप हो सु मेरे दोस्त हो आप दूसरे इंसान को बदलने की कोशिश नहीं करते हैं And I think that is what makes marriage work Superb But जाते जाते हमसे यह बताएए यह दूमों भी तो पारातरिक को रिलीज़ोरी है Chhatrapati and NRI Wives It's called Happy Teacher's Day और वो बहुत ही अलग है तो हाँ, दौर अभी शुरू हुआ है और जब तक आप पसंद करेंगे तब तक हम स्क्रीन पे आपको एंटर्टेन करते रहेंगे On that note, thank you so much हमसे बात करेंगे And all the very best Thank you